गौतम बुधवार कौन थे? बुधवार शब्द का अर्थ है वह व्यक्ति जिसे बोध प्राप्त हो गया हो। गुणों के आधार पर यह नाम Siddhartha Gautama का पड़ा। गौतम बुधवार बौद्ध धर्म के जन्मदाता थे। Siddhartha Gautama का जन्म Nepal के एक शाक्यवंशी राजा के यहाँ छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ था। यद्यपि इनका लालन पालन बहुत राजसी ठाठ में हुआ था, पर बचपन से ही इन्हें भौतिक सुखों में कोई रुचि नहीं थी। युवावस्था में भी ये बहुत संवेदनशील और दार्शनिक मनोवृत्ति के व्यक्ति थे। संसार के सभी सुख साधन इनके पास थे, फिर भी ये हमेशा असंतुष्ट रहते थे। एक दिन गौतम रथ में बैठकर नगर घूमने निकले। नगर में उन्होंने तीन ऐसे दृश्य देखे जैसे पहले कभी नहीं देखे थे। उन्होंने एक बीमार आदमी, एक बूढ़ा आदमी और एक मरा हुआ आदमी देखा। इन दृश्यों ने उनके मन पर गहरा प्रभाव डाला और उन्हें उदास कर दिया। उन्होंने अनुभव किया कि संसार दुख, बीमारी, बुढ़ापा और मृत्यु से पीड़ित है। जब हर मनुष्य को इन दुखों को भोगना पड़ता है, तो मानव जीवन का उद्देश्य क्या है? मनुष्य अपने छोटे से जीवन का सर्वोत्तम उपयोग क्या कर सकता है? इन प्रश्नों ने उनके मन में हलचल मचा दी। Siddhartha Gautama ने संसार के दुखों के वास्तविक स्वरूप को जानने और उन्हें दूर करने के उपाय खोजने का निर्णय किया। Siddhartha उस समय 29 वर्ष के थे। वे विवाहित थे और एक पुत्र के पिता थे। अपनी जिज्ञासा के उत्तर की खोज में वे एक रात बिना किसी को बताए महल से बाहर निकल आए और तपस्या के लिए जंगलों में चले गए। उन्होंने कई गुरुओं से शिक्षा प्राप्त की, पर कोई भी उनका मनचाहा ज्ञान ना दे सका। अंत में जगह-जगह की यात्रा करते हुए वे उत्तरी भारत में एक स्थान पर पहुंचे, जो अब बौद्ध के नाम से प्रसिद्ध है। वहां एक पेड़ के नीचे बैठकर उन्होंने वर्षों तपस्या की और वे एक सुबह अनायास उन्हें बोध प्राप्त हो गया। यह एक लौकिक अनुभव था। जो प्रकाश उनके अंदर फूटा वे वही बोधिसत्व था जिसकी उन्हें तलाश थी।
बाकी का सारा जीवन उन्होंने यही रास्ता लोगों को दिखाने में लगा दिया। उनके मार्गदर्शन में लोगों ने उस ज्ञान का अनुभव किया जिससे दुख का विनाश होता है। बुधवार ने अपना पहला उपदेश गंगा नदी के तट पर बनारस में दिया। यहीं उन्होंने कुछ धर्म के मूल तत्व समझाए। बुधवार के अनुसार भौतिक सुख से परम शांति प्राप्त नहीं हो सकती। व्यक्ति को न पूर्णतः सुखवादी होना चाहिए, न स्वयं के प्रति बहुत कठोर होना चाहिए। व्यक्ति को मध्यम मार्गी होना चाहिए। बुधवार ने दुख पर विजय प्राप्त करने के लिए आठ मूल सिद्धांतों को निरूपण किया, जो अष्टांगिक मार्ग कहलाए। वे इस प्रकार हैं। एक, सम्यक दृष्टि। दो, संकल्प। तीन, वाक। चार, कमत। पाँच, आजीव। छः, व्यायाम। सात, स्मृति। आठ, समाधि। जो प्रतीक बौद्ध धर्म को बुधवार ने दिया वह धम्म चक्र कहलाया। उसमें आठ पर हैं। वे इन्हीं मार्गों के प्रतीक हैं। यही बुधवार के अनुसार निर्वाण मार्ग है। महात्मा बुधवार अस्सी वर्ष की अवस्था में बनारस के पास सारनाथ में स्वर्ग सिधारे। उनकी मृत्यु के पश्चात बौद्ध धर्म अनेक देशों में फैल गया। इनमें से बर्मा, थाईलैंड, श्रीलंका और जापान प्रमुख हैं। अकेले उत्तरी अमेरिका में एक लाख सतहत्तर हजार बौद्ध रहते हैं। यदि आपको इस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब की बेल आइकन प्रेस कीजिए। धन्यवाद।